इस वर्ष आपके कौशल में वृद्धि और विकास होने की संभावना है, जिससे आप अपने जीवन में संतुष्ट हो सकेंगे। आप स्वतंत्र रूप में बाहरी संसार को अपना कर्म और कौशल दिखाने के लिए सफल होंगे। इसके साथ आपकी प्रसिद्धि को भी आप ऊपर ले जाने में सफलता प्राप्त करेंगे और आपको धन का भी लाभ होगा। आपको अपने जीवन में निजी सभी उत्तरदायित्वों पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होगी। अपने जीवन के सामान्य सुखों से भी अपने को वंचित न रखें। अपने लक्ष्यों पर अटल रहें और हर तरफ से मिलने वाले सुझावों को ध्यान से मनन करें। इससे आपको चारों ओर से प्रोत्साहन मिलता रहेगा। आप आसपास की समस्याओं से भी सतर्क रहें। अपने कार्य को प्रथम स्थान दें और अपने ऊपर आने वाली कुछ समस्याओं का समाधान करने के लिए तत्पर रहें। इस वर्ष आपका प्रेम संबंध गहरा और शांत होगा। ऐसा समय भी आ सकता है कि आपको अपने जीवन साथी के लिए भी और स्वयं के लिए भी खुद ही जीविकोपार्जन करना होगा। आपको जो भी समस्याएं परेशानी में डाल रही थी, उनका समाधान भी संभव हो सकेगा। अपने जीवन साथी के साथ कभी भी अपनी निजी जिंदगी के बारे में कुछ न छुपाएं। जिनका अभी विवाह नहीं हुआ है, उनका इस वर्ष विवाह होने की उम्मीद है और उनके जीवन में बहुत ही रोमांचक और प्रसन्नता आने की भी संभावना होगी। बृहस्पति देव के अच्छे और सही होने के कारण आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी रहने की संभावना होगी। धन का बहुत लाभ होगा और व्यवस्था में सुधार होने की संभावना है। किसी भी प्रकार के फिजूल खर्चे से दूर रहें। अपने दोस्तों से आर्थिक मदद लेने में संकोच न करें। आपकी आर्थिक समस्याओं का भी समाधान होने की पूरी संभावना है। वर्ष 2015 में आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। कुछ स्वास्थ्य संबंधी विकार हो सकते हैं, जिसके लिए आपको अपने भोजन और व्यायाम पर पूरा ध्यान देना होगा। तला हुआ भोजन ना खाएं। अगर आप किसी खेल संबंधी मार्ग से जुड़े हुए हैं तो आपको लाभ प्राप्त होगा। इससे आपको शारीरिक, मानसिक और आत्मिक उन्नति प्राप्त होगी। राशिफल 2015 के अनुसार वर्ष का प्रथम भाग आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपकी अच्छी कामनाएं और योजनाएं आपको आपके मार्ग में सफलता दिलाती रहेंगी। घर परिवार में सुख, आनंद और प्रगति रहेगी। आपकी हर प्रकार की स्थिति संतोषप्रद रहने की उम्मीद है।
भविष्यफल 2015 के अनुसार विवाह की उम्र अनुसार वर्ष के पहले भाग में इस मामले में सफलता मिलने के आसार हैं। 2015 भविष्यफल के माध्यम से विद्यार्थी लोग भी अपनी अपनी सफलता पर खुश होंगे। राशिफल 2015 के अनुसार वर्ष के मध्य भाग में या दूसरे भाग में आपके जीवन में कुछ परेशानी आ सकती है, क्योंकि राशिफल 2015 की दृष्टि से उस वक्त बृहस्पति अष्टम भाव में है, जिसके फलस्वरूप कुछ समस्याओं के कारण आवश्यक चीजें दूर हो सकती हैं। हर मामले में आपको सावधानी बरतनी होगी और साथ ही सचेत रहते हुए समस्या का हल भी निकालना होगा। आपको हर तीसरे या चौथे महीने में जटा वाले नारियल पर लाल कपड़ा लपेटकर बहते हुए पानी में बहाना शुभ होगा। बृहस्पति देव ग्रह की उपयुक्त पूजा करने से भी आपको अधिक लाभ प्रदान होगा। Askganesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।